कश्मी क्राउन में आप सब का वेलकम मैं हूँ आपके साथ इर्फान मलिक मैं इस वकत मौझूद हूँ कौपड़ा के क्रालपुरा इलाके में नाजरीन आप जानते हैं पिछले कई दिनों से BM nareka employees pen down strike पे हैं और इस साथ यहां पर कुछ empliero government association कि Phase se in some amtone बात करेंगे इंके pen down strike के बारे में बात करेंगेँ प्राइब कि औरिमांड से उनके बारे में भी जन्द की कोशिस करेंगी तो 13 प्रपान साब, एक्षिवली हमारा जो मुदव मकसद है, वो यह है कि हमारी कुछ जनिमन डिमांडस है, जो हमने गोर्मेंट के पास रुखी है, पिछले 15 साल से डिपार्टमेंट में कम करते आ रहे हैं, और कुछ डिमांडस जो हमारी है, वो किसी हद तक डिपार्टमेंट न एक्सेप्ट की है, क्योंकि आज तक तीन कमीटी इस फ्रैम हुई, तीन कमीटी इस कानस्चूट होने के बावजूद भी, आज तक कंक्रीट में हमें कुछ नहीं मिला, हमने प्रविनिस लेवल पे एक मिटिंग की थी, प्रविनिस लेवल में हमने ये ताई किया था कि हम व और एब्सार्प्शन की फाइल जो है, रिगुलराइज़ेशन की वो अपन की जाए, और दूसरी बात जो है कि ये जो प्रोटेस्ट है, ये बलॉक लेवल पे थी, इस समय हम डिस्टिक लेवल पे जमा हुए है, ये मेरे कुछ बलॉक प्रेजिडेंट्स है, जो डिस्टिक को जो है, एक्सिटेंट करना चाहिए, या हमें कुछ और एक्तिदमात उठाने हैं, तो उनके लिए मेरी ये मेसेज रहेगी कि शाम तक वो कलियर करें, सबसे पहले आपका यहां आने के लिए शुक्रिया, इसके साथ मैं ये बता दू कि मैं एप्रिशेट करता हूँ अपन सब्सक्राइब ने हमारे लिए 1900 का प्रपोजल प्रपोज किया था, जिसको सेक्टरेट लेवल पर डिने किया गया, रिजेक्ट किया गया, और वज़ा ये बताई गई कि हमारे पास फाइनेंशल फ्लेक्सिबिल्टी नहीं है, टेक्निकल एस्टेंट्स जो सालह साल से तेर से प्रमोशन होके इंचारज जाते हैं, उन सब के होते हुए भी उन से, क्योंकि आज टेक्निलोजी का दोर है, आज की इस्टिमेशन मैनवल नहीं है, नरेगा पूरा सिक्योर पे चलता है, बाकी जितने भी इस्टिमेशन हैं, वो अब मैनवल नहीं चलते हैं, ये सारे काम टेक्निकल इस्टिमेशन कर रहे थे, गौर्मेंट ने एक उल्टा डिसीजन लिया, ये समझ से बाहर है, कि एक आदमी तब रिटायर होता है, जब हो मेंटली भी रिटायर हो, फिजिकली भी रिटायर हो, और उसको घर बेजा जाता है, उसको दवाई का खर्चा पेंशन की सूरत में लगाया जाता है, मौझूदा एडमिस्टेशन ने एक अनोखा सा फैसला लिया, जो यहीं लिया गया है, कि आप रिटायर इंजिनिर्स को एपॉइंट करके लाईए, और डिपार्टमेंट में काम करवाईए, तीस हजार के एवस, ये डिपार्टमेंट आँखें मौन्द के ये फैसला कर रहा है, जो हमारे टेकनिकल से वही काम दस से ग्यारा हजार रुपे पे ले रहा है, वही सारी स्कीमें चलवा रहा है, जिसके वज़ा से हमारे टेकनिकल से ने प्रोटेस्ट शुरू की, मैं उनको एप्रिशेट करता हूँ, गौवर्मेंट के साथ वार्ता करके बहुत सी मरतबा रखी हैं, गौवर्मेंट ने हमारे लिए आई तक तीन किमीटियां बनाई, तीन किमीटियों ने आउटपुट कुछ नहीं दिया, किमीटियां बनी, उन्होंने रिपोर्ट कुछ फाइनल नहीं की, गौवर्मेंट ने हमारी गौवर्मेंट रूल बनाना पड़ता है, उसमें तर्मीम करनी पड़ती है, वो फाइल भी 2000 से लेके अभी तक ठंडे बस्ते में पड़ी हुई है, उसके बाद गौवर्मेंट ने एक दो प्रपोजल डिपार्टमेंट ने और किये, गौवर्मेंट को सबमेट कि इनकी सैल हुआ लेकिन हो कुछ नहीं रहा है.